तो गाइस पहले क्या होता था, अगर किसी को फोर व्हील ड्राइव खरीदनी थी तो वो सबसे पहले जाता था थार के पास। लेकिन थार एक फैमिली कार तो है नहीं, बैठने के लिए ठीक ठाक जगह है नहीं, तो उसको रिजेक्ट कर दिया जाता था और फिर वो जाता था बी एम डब्ल्यू, ऑडी या फिर जीप कंपास, ये सब जगह। लेकिन ये सब जगह क्या होता था, बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव कार होती थी और बहुत मेंटेनेंस मांगती थी। तो वो जाता था कोई पुरानी सेकेंड हैंड चीप गाड़ी जो फैमिली कार भी हो, लेकिन उससे ऐसा कोई अच्छा ऑप्शन मिलता नहीं था। उससे सब पुरानी और घटिया दिखने वाली, भद्दी दिखने वाली गाड़ी मिलती थी। लेकिन अब ऐसा बिल्कुल नहीं होगा, सारी रिक्वायरमेंट्स पूरी होगी इस गाड़ी के साथ। कौन सी है ये गाड़ी? Scorpio N Z four diesel four wheel drive. जी हाँ, sixteen point four four lakhs ex showroom India के प्राइस पे अवेलेबल है ये। और इसमें टू पॉइंट टू लीटर का M Hawk turbo charge diesel engine मिलता है, जो one seventy two B H P की पावर और फोर हंड्रेड न्यूटन मीटर्स का टॉर्क जनरेट करता है, जिसमें four by four differential lock के साथ आती है, जो कि एकदम सेम थार वाली इंजन है, यानी आप इसको सस्ती थार कह सकते हैं। ये सिक्स स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ आती है। और और अगर आप बोलोगे कि भाई बेस मॉडल है, इसमें प्रीमियमनेस कम हो जाएगी, सस्ती सुविस्ती गाड़ी दिखेगी अंदर से, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मतलब एक बार आप इसको बाहर से देखो, किसी भी एंगल से ये नहीं लगती कि ये कोई बेस मॉडल है। और इसका साइज़ तो देखो आप, एकदम फॉर्च्यूनर भी फेल है इसके सामने। इसका स्टैंड देखो, अगर आप इसमें बैठोगे तो आप इतनी कमांडिंग पोजीशन और इतनी अपराइट पोजीशन में बैठोगे कि लगेगा आप एकदम हाथी पर बैठे हो। अंदर से भी एकदम सेम कहानी है, बिल्कुल सेम कहानी है। प्रीमियमनेस इसमें बरकरार है, कोई भी कमी उसमें आती है नहीं। एकदम प्रीमियम गाड़ी है। जहाँ पे भी इसने सॉफ्ट टच हटाया, हार्ड प्लास्टिक लगाया, वहाँ पे भी ऐसा कलर यूज़ किया है कि एकदम प्रीमियम जैसी लगती है, एकदम टॉप मॉडल। और कोई भी देख के बता नहीं सकता कि ये बेस मॉडल है। मतलब आप देखो एक बार बस। इस मॉडल में भी आपको काफ़ी फीचर्स मिल जाते हैं, जैसे आपको एट इंच का टच स्क्रीन सिस्टम मिलता है, जो एंड्रॉयड ऑटो और एप्पल कारप्ले को भी सपोर्ट करता है। इसमें G P S navigation system भी आता है, और तो और इसमें रियर के पार्किंग सेंसर्स भी आ जाते हैं। साथ ही साथ इसमें आपको क्रूज़ कंट्रोल भी मिल जाएगा और sixty forty split, cooled glove box और सनग्लास होल्डर जैसे पिद्दी फीचर्स भी मिल जाएंगे। और लुक्स के लिए आपको पीछे में क्रोम फिनिश्ड एग्जॉस्ट पाइप भी मिल जाएगी। तो जी हाँ, कहीं से भी बेस मॉडल नहीं लगेगी। और फोर बाई फोर का इंजन ही तो है ही बेस्ट एकदम। अब आप बोलोगे सेफ़ नहीं होगी गाड़ी, शायद सेफ्टी में कमी होगी, तो सेफ्टी में भी कोई कमी नहीं है। मैं बता दूं, ये five star global NCAP safety rating इसने हासिल किया है कुछ ही दिन पहले अभी, और एकदम सेफ़ ये गाड़ी है, महिंद्रा है, एकदम भरोसा है इस पर। इसमें A B S with E B D brake assist मिल जाता है, और आप ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो इसमें हिल होल्ड असिस्ट और एक आध फीचर और भी सेफ्टी के लगवा सकते हैं, थोड़ा सा एक्स्ट्रा पैसा देके। और पूरी तरह से सेफ़ है ये गाड़ी।
तो गाइज अब इंजन आपको बेस्ट मिल ही रहा है, फोर बाई फोर मिल ही रही है, एकदम सेवन सीटर गाड़ी है ही है, फैमिली कार के लिए भी बहुत प्रैक्टिकल है, फीचर्स सारे मिल ही रहे हैं, सेफ पूरी गाड़ी है ही और प्रीमियमनेस भी बरकरार है। तो और चाहिए क्या है इस प्राइस में, एकदम बेस्ट गाड़ी ये होने वाली है और धड़ल्ले से यही वाली वेरिएंट सबसे ज़्यादा बिक भी रही है। तो गाइज़ अगर आपको कोई फैमिली कार फोर लेनी है और वो फोर बाई फोर और एकदम ऑफ रोड के पर्पज़ से लेना है, जो फैमिली कार और Offroading कार दोनों बन सके, तो scorpio N आपके लिए बेस्ट रहेगा। Thanks for watching. और गाइज़ सब्सक्राइब करें auto guru को अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा।